एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपकी अपनी ई पाठशाला में। और आज की ई पाठशाला में हम पढ़ने वाले हैं कलरव कक्षा दो का पाठ उन्नीस, जिसका नाम है hamarerashtriyprateek। तो आइए शुरू करते हैं। हर देश की अपनी पहचान होती है। यह पहचान कुछ चिन्हों से की जाती है। ये चिन्ह राष्ट्रीय प्रतीक कहलाते हैं। आओ इन्हें जानें। सबसे पहले राष्ट्रीय ध्वज। राष्ट्रीय ध्वज हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा झंडा है, जिसे आपने स्कूलों में 15 अगस्त, 26 जनवरी, 2 अक्टूबर आज ऐसे ही पर्वों पर फहराते हुए देखा ही होगा। उसके बाद आता है हमारा राष्ट्रगान। हर देश का अपना राष्ट्रगान होता है, तो हमारे देश भारत का राष्ट्रगान है जन गण मन अधिनायक, जिसे हम प्रार्थना सभा में गाते भी हैं प्रतिदिन। अब देखिए इसको रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। आगे आता है राष्ट्रीय पशु। तो हमारे देश का राष्ट्रीय पशु बाघ है। उसके बाद आता है राज चिन्ह, जो कि अशोक की लाट है, जिसका चित्र ये दिख रहा है आपको, ऐसा होता है। उसके बाद आता है राष्ट्रीय पक्षी। तो हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर है, आप सबने भी देखा ही होगा। उसके बाद राष्ट्रीय पुष्प, तो राष्ट्रीय पुष्प है कमल। तो इस तरीके से आप हमारे राष्ट्रीय प्रतीकों को याद करेंगे और इसी से संबंधित हम कुछ सवाल दे रहे हैं जिनका उत्तर आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। तो पहला सवाल है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा क्यों कहते हैं? अगला सवाल, हमारा राष्ट्रगान किसने लिखा है? सवाल नंबर तीन है, आपके विद्यालय में राष्ट्रीय ध्वज कब कब फहराया जाता है? और चौथा सवाल है, हमारे राष्ट्रीय पक्षी का क्या नाम है? पांचवा और अंतिम सवाल, हमारा राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो अब आप इन सभी सवालों के जवाब अपनी कॉपी में लिखेंगे और राष्ट्रीय प्रतीकों को याद भी करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।